नमस्कार मित्र, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो कन्या राशि वालों, दिनांक 15 जून से लेकर 21 जून तक, यानी कि मित्रों अगले 7 दिनों में स्वयं भगवान भी हैरान रह गए हैं आपकी किस्मत देखकर कि आखिर आपकी जिंदगी में क्या चल रहा है। मित्रों, आंखों के सामने सब कुछ छीनने वाला है। यह 7 दिन आपकी जिंदगी की परीक्षा के बराबर होने वाले हैं। मित्रों, अगले 7 दिनों में आप क्या पाएंगे, क्या खोएंगे, इस वीडियो में यही हम आपको बताने वाले हैं। तो सबसे पहले तो जो भी भक्त अपनी माँ से प्यार करते हैं, इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में केवल माता रानी के सच्चे भक्त ही प्रेम से जय माता दी लिखिएगा। माता रानी उनकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेगी। मित्रों, आने वाले यह 7 दिन व्यापार की दृष्टि से, नौकरी की दृष्टि से, पारिवारिक जीवन यापन के लिए, प्रेम संबंधों के लिए, साथ ही मित्रों विद्यार्थियों के साथ बेरोजगारों के लिए क्या समाचार है, क्या सावधानियां हैं और क्या खुशखबरियां हैं, समस्त बातों की जानकारी इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। तो मित्रों, हमारी इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा, क्योंकि वीडियो के बीच में जहां बहुत कुछ खास सावधानियां हम आपको देने वाले हैं, तो वही वीडियो के अंत में कुछ उपाय भी हम आपके लिए लेकर आए हैं, जिन्हें आजमाने में ना ही आपको कोई धन लगाना है, ना ही कोई पूंजी लगानी है। मित्रों, इन उपायों को आजमा कर आप अपने अंधकार रूपी जीवन में एक उजियाला भर सकते हैं। तो मित्रों, वीडियो में बताई गई एक एक बात को बड़े ही ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि ऐसा वीडियो बार-बार नहीं बनता है। तो चलिए, आप सभी का कीमती वक्त गवाए बिना बढ़ते हैं अगले 7 दिनों के महत्वपूर्ण राशिफल की ओर। तो मित्रों, जितनी कठिन परिस्थिति आपके ऊपर बन रही है, जिस संकट से सामना हो रहा है, उसे दूर करने के लिए आपको खुद के ऊपर विश्वास बढ़ाना होगा और किस प्रकार का सकारात्मक परिणाम आप चाहते हैं उस बात पर ध्यान बनाए रखना होगा। मित्रों, संकट सभी के जीवन में आते हैं, लेकिन जो व्यक्ति उन संकटों से निपट सकता है, संकट भी उसी के जीवन में आते हैं। इसलिए मित्रों, आपको कुछ नहीं करना है, केवल खुद के ऊपर विश्वास बनाकर रखना है और सकारात्मक सोच रखनी है। मित्रों, आपको बता दें कि मानसिक स्थिति में आपके उतार चढ़ाव नजर आएगा, आप एक जगह पर स्थिर नहीं रह पाएंगे। अपनी हिम्मत आपको बिल्कुल भी नहीं खोने देना है, क्योंकि मित्रों, यदि आप हिम्मत हार जाएंगे तो फिर सब कुछ आपके हाथ से निकल सकता है। व्यापारी वर्ग को पैसों से जुड़े व्यवहार करते समय अधिक सावधानी बरतने की आवश्यकता होगी और पैसों के मामले में किसी के द्वारा आपको फंसाया जा सकता है, आपके साथ धोखा किया जा सकता है मित्रों। इसलिए पैसों का लेन देन करते समय आप हो सके तो किसी तीसरे व्यक्ति के सानिध्य में ही या उसे गवाह बनाकर करें।
आपकी तकलीफों को दूर करने की अपेक्षा हर बार पार्टनर के द्वारा रखना उनके ऊपर भी दबाव बना रही है, इस बात का ध्यान रखिए। मित्रों, अपनी तकलीफ जो है वह आपको स्वयं को दूर करनी है। ऐसा नहीं है कि आप अपनी तकलीफों से भागें। जी हाँ, यह गलत होगा। आपको बता दें कि वक्त का सही इस्तेमाल करके मिले हुए अवसर का पूरा फायदा उठाना होगा, क्योंकि जब तक आप वक्त का सही इस्तेमाल नहीं करेंगे मित्रों, आप वक्त भी गंवाएंगे और अपनी एक छवि भी गंवाएंगे। मन में बढ़ रही चंचलता को कम करने की कोशिश करिए, क्योंकि चंचल मन की वजह से ही आप एक जगह ध्यान नहीं दे पा रहे हैं। अपने विचारों में सकारात्मकता लाकर अपना ध्यान बनाए रखना होगा, तभी अपेक्षा के अनुसार कार्य पूरे होंगे। मित्रों, जीवन में जब सफलता मिलती है तो सफलता के पीछे एक कारण होता है, वह सकारात्मक सोच। और सकारात्मक सोच रखेंगे तब ही सफल होंगे। नौकरी करने वालों को अपनी अपेक्षा के अनुसार प्रोजेक्ट में या नौकरी में बदलाव दिख सकता है और आपके हर एक निर्णय में पार्टनर, आपका जीवन साथी और परिवार पूरा सहयोग देंगे, लेकिन अपने निर्णय के कारण उनको भी तकलीफ ना हो, इस बात का भी ध्यान रखें मित्रों, क्योंकि वह भी अपने हैं और आपको अपना समझते हैं और जो अपने होते हैं वह तकलीफ नहीं देते हैं। इसी के साथ मित्रों, आपको ध्यान रखना है कि कार्य क्षेत्र से संबंधित निर्णय लेना फिलहाल आपको कठिन लग सकता है, क्योंकि कई सारे मार्ग आपके सामने आएंगे, आप किसी एक मार्ग पर अमल नहीं कर पाएंगे। परिवार की बातों पर पूरा ध्यान बनाए रखने की आपको आवश्यकता होगी। एक एक बात को आपको बारीकी से समझना होगा। और सबसे पहली बात मित्रों कि बच्चों की जरूरतों को समझे, खास करके जब वह किसी भावनात्मक तकलीफ से गुजर रहे हों। वह आपसे कुछ कहना चाह रहे हैं, लेकिन आपका अनुशासित स्वभाव देखकर वह आपके सामने ठीक से नहीं बोल पाएंगे। IT क्षेत्र से जुड़े लोगों को नई नौकरी की प्राप्ति हो सकती है। जी हाँ, लेकिन इसके द्वारा आपको क्या फायदा प्राप्त होने वाला है और क्या सुविधाएं मिलने वाली है, इस बात का भी ध्यान रहे। बच्चों से संबंधित चिंता पार्टनर्स को सता सकती है, लेकिन इसका असर आपसी संवाद पर ना होने दे। डायरिया या पेट के इन्फेक्शन की तकलीफ आपको हो सकती है। तो मित्रों, आपको बता दें कि हर एक परिस्थिति पर नियंत्रण लाने की कोशिश आपकी सफल रहेगी। जी हाँ, आप चाहे कैसी भी परिस्थिति हो, चाहे नकारात्मक हो, चाहे असफलता वाली हो, आप उस पर काबू पा लेंगे। मित्रों, आपको बता दें कि जितनी बातों पर आप काबू पा सकते हैं और उतनी ही बातों को ठीक करने के लिए प्रयत्न करते रहें। जी हाँ मित्रों, आप में काबिलियत है, आप में वह गुण है इसी के द्वारा आपको अपेक्षित प्रगति प्राप्त भी होने वाली है और परिस्थिति में आपको बदलाव यानी कि परिवर्तन भी नजर आएगा। फिलहाल आपको अधिक मेहनत करने की जरूरत होगी। मेहनत करने से आपको बिल्कुल भी नहीं कतराना है। जितनी मेहनत करेंगे उतना ही फल आपको प्राप्त होगा। जितनी मेहनत आप करेंगे उतना ही योग्य प्रशिक्षण आपको मिलेगा। मित्रों, काम से संबंधित नए अवसर को ढूंढते समय काम से संबंधित डिसिप्लिन और अपनी कार्य क्षमता को बढ़ाने की आवश्यकता होगी। जी हाँ, आपको बता दें कि किसी व्यक्ति द्वारा आप में और पार्टनर में फूट डालने की कोशिश की जा सकती है, अर्थात आपको अलग करने के प्रयत्न कोई व्यक्ति कर रहा है। ऐसे में आपको संभल कर रहना है, क्योंकि यह जो व्यक्ति है यह आपका पक्का दुश्मन है। जी हाँ, और जब फूट डालेगा तो आपकी जिंदगी बर्बाद हो सकती है। मित्रों, अधिक तनाव के कारण सिर दर्द और चक्कर जैसी तकलीफ हो सकती है। आपके द्वारा ली गई बड़ी रिस्क के कारण आपको फिलहाल बड़ा फायदा प्राप्त हो रहा है, लेकिन जिन भावनात्मक तकलीफों से आपको गुजरना पड़ रहा था, जिन भावनात्मक तकलीफें आपको अंदर तक दुख दे रही थी, मित्रों वह तकलीफें अब खत्म होने के कगार पर है। ऐसी परिस्थिति फिर से उत्पन्न ना हो, इस बात का ध्यान रखना होगा और यह सब आप ही के हाथ में है। मित्रों, आप जितना भावनात्मक होकर निर्णय लेंगे, जितना भावनात्मक होकर सोचेंगे, उतनी ही तकलीफें आपको होगी। परिवार के लोगों में हो रहे झगड़े को मिटाने की कोशिश आपको करनी होगी, क्योंकि परिवार में झगड़े तो होते रहते हैं, लेकिन आपको अपना फर्ज निभाना है, उन झगड़ों को सुलझाना है, खास करके जब वाद विवाद पैसे या प्रॉपर्टी से संबंधित हो, क्योंकि मित्रों इन दो कारणों के कारण ही आज के युग में हर परिवार में लड़ाई झगड़े हो रहे हैं। काम से संबंधित सभी बातों में संतुलन आप बना पाएंगे। जी हाँ, काम से संबंधित एक के बाद एक बातें आएगी। कुछ बातों में आपको नकारात्मकता दिखेगी तो कुछ बातों में सकारात्मकता, तो कुछ बातें बनती बनती बिगड़ेगी तो कुछ बातें बनने को ही तैयार नहीं होगी। मित्रों, काम किस प्रकार से चल रहा है उसी प्रकार से चलने दें और काम बढ़ाने की कोशिश फिलहाल ना करें। पार्टनर की प्रगति देखकर आपको आनंद प्राप्त होगा और उनसे मिली प्रेरणा के द्वारा आप खुद को भी बेहतरीन बनाने की कोशिश करेंगे, खुद को समझेंगे, खुद के लिए कुछ करेंगे, तभी जीवन में आप आगे बढ़ेंगे। मित्रों, पीठ दर्द को दूर करने के लिए डॉक्टर की सलाह लेना बहुत आवश्यक होगा। जिस बात का आप काफी दिनों से इंतजार कर रहे थे, जिस बात के लिए आपके कान तरस रहे थे, उस बात को पूर्णता तरफ बढ़ता देख आपको समाधान मिलेगा और आपके साथ-साथ परिवार के लोगों को भी आनंद प्राप्त होगा। क्योंकि मित्रों, कई कसमकस के बाद, कई दिनों के बाद, कई दुखों के बाद यह बात अब आपके परिवार में आई है, जिससे परिवार भी खुश होगा, आप भी खुश होंगे।
और आपको बता दें मित्रों कि परिवार के युवाओं के लिए यह समय खास साबित हो सकता है। जिस भी कार्य में हाथ डालेंगे उसमें से सफलता लेकर ही बाहर निकलेंगे। तो मित्रों, वीडियो की समाप्ति यहीं पर होती है। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा। कमेंट बॉक्स में गुरुजी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य लिखिएगा। गुरुदेव आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेंगे। और मित्रों, दैनिक राशि फल एवं रोजाना ज्ञानवर्धक वीडियो की प्राप्ति के लिए आप सभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे अभी जुड़ जाइएगा।